दिल्ली सरकार के लिए अगले दो दिन बहुत चुनौती भरे हो सकते हैं। दिल्ली परिवहन मजदूर संघ ने दिल्ली सरकार डीटीसी प्रबंधन को इस विषय में एक पत्र के माध्यम से आगाह भी कर दिया है। वहीं पत्र में यह भी साफ कर दिया गया है कि यदि 10 तारीख तक कर्मचारियों की मांगों को पूरा नहीं किया गया तो 11 फरवरी को डीटीसी मुख्यालय का घेराव किया जाएगा और इसकी जिम्मेदारी प्रबंधन की होगी। आपको बता दें कि डीटीसी में कार्यरत करीब पैंतीस हजार कर्मचारियों व पेंशन धारकों को अभी तक जनवरी माह का वेतन नहीं मिला है। इस संबंध में दिल्ली परिवहन मजदूर संघ ने दिल्ली परिवहन निगम के अध्यक्ष, प्रबंध निदेशक, दिल्ली के उपराज्यपाल, मुख्यमंत्री व मुख्य महाप्रबंधक को पत्र लिखा है। पत्र में साफ तौर पर लिखा गया है कि प्रतिमाह एक या दो फरवरी को वेतन आ जाता है, लेकिन आज आठ फरवरी तक कर्मचारियों के बैंक खातों में वेतन ट्रांसफर नहीं हुआ है। इतना लेट होने के कारण कर्मचारियों व पेंशन धारकों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दिल्ली सरकार और प्रबंधन यदि हमारी मांगों को पूरा नहीं करता वह 10 फरवरी तक सभी कर्मचारियों के खाते में वेतन ट्रांसफर नहीं होता तो सभी कर्मचारी 11 फरवरी को डीटीसी मुख्यालय का घेराव करेंगे और इसकी सारी जिम्मेदारी प्रबंधन की होगी। इस संबंध में दिल्ली परिवहन मजदूर संघ के महामंत्री कैलाश चंद मलिक ने कहा कि दिल्ली सरकार दिल्ली में तमाम मुफ्त सेवाएं जैसे महिलाओं को मुफ्त यात्रा, फ्री बिजली, फ्री पानी दे रही है, लेकिन कर्मचारियों को समय पर वेतन नहीं दे पा रही है। दिल्ली सरकार को जल्द इस पर कार्रवाई करनी चाहिए और हमारा वेतन हमारे खातों में जल्द से जल्द ट्रांसफर होना चाहिए, वरना हम 11 तारीख को डीटीसी मुख्यालय का घेराव करेंगे। आपको बता दें कि डीटीसी में करीब पच्चीस हजार कर्मचारी और दस हजार पेंशन धारक हैं। दिल्ली सरकार खुद ही मुफ्त योजनाओं में खुद ही मुफ्त में फंसती नजर आ रही है। आलम यह है कि बजट की कमी का राग अलाप नहीं सकते और यदि कर्मचारियों को समय पर वेतन नहीं मिला तो 11 का प्रदर्शन तो मानो तय है। अब देखना होगा कि दिल्ली सरकार इस समस्या से बचने का कौन सा रास्ता अपनाती है। News Transport Vishesh bureau report, Delhi.